Hello everyone and welcome back to ad Technovation. I am Amit. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे नई work from home jobs के बारे में। 2023 के लिए ये जॉब्स अवेलेबिलिटी है, तो freshers के लिए मौका है इस जॉब में और आप हिंदी में काम कर सकते हैं इन जॉब्स में। और जो कंपनी ये जॉब प्रोवाइड कर रही है उसका नाम है testbook. ये एक वेबसाइट है, ये एक एडटेक प्लेटफॉर्म है जिसके बारे में आप लोग ऑलरेडी जानते होंगे। काफ़ी सारी जॉब्स इसकी आती रहती हैं और नई जॉब्स अवेलेबल हैं आप लोगों के लिए। काफ़ी इंटरेस्टिंग जॉब है, तो वीडियो एंड तक देखिए और जॉब्स को ज़रूर जानिए। औरों से LIKE SHARE करके वीडियो को औरों तक पहुंचाइए और चैनल पर नए आए हो तो SUBSCRIBE करके बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जॉब्स के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलते रहें। तो चलिए डिटेल्स देख लेते हैं इन जॉब्स की। ओके गाइस, सो जो जॉब्स यहाँ पर अवेलेबल हैं काफ़ी सारी कैटेगरीज में हैं और काफ़ी सारी जॉब्स हैं। आप लोगों को अच्छे खासे मौके यहाँ पर होंगे। जो लोग, सबसे पहले मैं उन जॉब्स को बताऊंगा जो कि रिमोट जॉब्स हैं, work from home है। Work from home jobs के लिए जो लोग जाना चाहते हैं उनको देख लें। इसके अलावा और भी काफ़ी जॉब है जो ऑन लोकेशन हैं, जो पार्शियली रिमोट जॉब्स हैं और जो ऑन लोकेशन जॉब्स भी हैं। तो आपको मैं सब कुछ बताने वाला हूँ, वीडियो को अंत तक ज़रूर देख लीजिएगा अच्छे से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं work from home job जो रिमोट जॉब्स हैं उनसे स्टार्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर पहली जो जो ओपनिंग यहाँ पर आई हुई है वो है freelance English to Hindi translator की है। तो आपको हिंदी में ट्रांसलेशन करना है, आपको हिंदी भाषा आनी चाहिए, इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेशन करने की ये जॉब है। और करना क्या होगा आपको यहाँ पर, मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर आप इसको Part-time बेसिस पर कर सकते हैं, fully remote जॉब है, यानी कि work from home job है ये। अब इसमें देखिए करना क्या है यहाँ पर, अगर सिंपल भाषा में समझें हम इसको, इनकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी को, तो ट्रांसलेट करना है इंग्लिश कंटेंट को हिंदी में। चूंकि ये एक एडटेक प्लेटफॉर्म है तो यहाँ कई तरह के एग्जाम्स की तैयारी कराई जाती है, पढ़ाया जाता है। और इन्होंने यही कहा है कि content would include questions from various government exams. तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि जो गवर्नमेंट एग्जाम जो रहते हैं, जैसे कि यूपीएससी है, टीचिंग एग्जाम्स हैं और भी जो एग्जाम्स हैं, उनके जो पेपर्स हैं, उनके जो क्वेश्चंस हैं बेसिकली, उनको हिंदी में, हिंदी भाषा में कन्वर्ट करके लिखना है और उसको टाइप करना, व्हाटएवर जो भी आपसे जिस तरह से भी ये चीज़ करवाई जाएगी। तो सिंपल हिंदी में ट्रांसलेशन है, इंग्लिश से हिंदी में, और क्वेश्चंस को ट्रांसलेट करना है, तो बड़ी हैवी इंग्लिश तो नहीं है, आप लोग इसको कर सकते हो। क्या चाहिए इनको? Very strong command over a written and English and practical Hindi. तो हिंदी और इंग्लिश आनी चाहिए, क्योंकि हिंदी इंग्लिश समझोगे तभी आप हिंदी में कर पाओगे। तो इंग्लिश इतनी क्वेश्चंस की तो सबको समझ में आती ही है और हिंदी आपको आनी चाहिए। शुड बी कंफर्टेबल, तो आप कंफर्टेबल होने चाहिए हो। यहाँ पर कुछ जो हिंदी की भाषा के शब्द होते हैं, इंग्लिश टाइप करने में, हिंदी टाइपिंग में आपको अच्छा होना चाहिए। 40 वर्ड पर मिनट आप टाइप कर सको तो टाइपिंग अच्छी चाहिए आपको, टाइपिंग की प्रैक्टिस आप कर सकते हो। प्रायर एक्सपीरियंस अगर है आपके पास, ट्रांसलेशन का काम किया हुआ है कहीं पे, तो आपको और एडवांटेज मिल जाएगा, आपको प्रेफरेंस मिल जाएगा। लेकिन इन्होंने चूंकि वुड बी अ प्लस लिखा है, तो ऐसा नहीं है कि जिनको नहीं है वो नहीं कर सकते, तो फ्रेशर भी यहाँ पर ज़रूर अपना लक ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ओके, तो ये हिंदी ट्रांसलेशन की एक जॉब है, फ्रीलांस बेसिस पर, Part-time भी कर सकते हो, तो ये भी एक अच्छी जॉब है। ओके, नेक्स्ट जॉब मैं आपको बता देता हूँ, फ्रीलांस SME की जॉब है। SME का मतलब है सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट। तो यहाँ पर सी टैट जो टीचिंग एग्जाम्स वगैरह हैं, यू जी सी नेट वगैरह, तो खासकर टीचिंग एग्जाम जो रहते हैं उनमें उनमें आपको as a subject matter expert आपको पढ़ाना है, बेसिकली एक तरीके उस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी निभानी है। क्या करना है आपको, देखो कंटेंट तैयार करना है, क्वेश्चन तैयार करने हैं, और जो जितने टाइप के क्वेश्चन हैं उनको देखना है, अपडेट करना है, जो भी बेसिकली जो टेट एग्जाम से रिलेटेड या टीचिंग एग्जाम से रिलेटेड जो क्वेश्चंस रहते हैं और जो कंटेंट रहता है उस पर आपको काम करना है। तो वो लोग इस हिंदी भाषा में ये काम करना है, तो हिंदी के लिए ऑफकोर्स, तो वो यहाँ पर कर सकते हैं। कौन कर सकता है, देखो any individual who would be like to make a difference in the education sector, graduation जिसकी कंप्लीट हो गई हो, पोस्ट ग्रेजुएशन करी हो जिसने हिंदी में, ऑफकोर्स हिंदी इंपॉर्टेंट है, और uh, बस बाकी तो इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ नहीं है। एम एस ऑफिस आपको आता ही है सबको, तो एम एस ऑफिस आना चाहिए थोड़ा, तो ये काम है यहाँ पर। तो ये भी एक अच्छी जॉब है, काफ़ी लोग इसको कर सकते हैं जो टीचिंग लाइन से हैं या नहीं भी हैं तो ट्राई कर सकते हैं, ऐसा उन्होंने मेंशन नहीं किया, लेकिन हाँ ग्रेजुएशन आपकी हुई हो, पोस्ट ग्रेजुएशन हुआ हो, हिंदी अच्छे से हैंडल कर सकते हो तो ज़रूर कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर। सो नेक्स्ट जो जॉब है वो है फ्रीलांस टेली काउंसलर की। तो फ्रीलांस टेली काउंसलर की जॉब में यहाँ पर आपको fully remote जॉब है ये, यानी कि work from home job है। और इसमें भी अगर आप देखें तो टेली काउंसलर का काम आपको पता ही है, जितनी भी क्वेरीज और जो प्रॉब्लम्स रहती हैं स्टूडेंट्स की, जो भी उन्हें परेशानी है, जो हेल्प करनी है वो आपको करनी होगी एज अ टेली काउंसलर, और ये आपका काम रहेगा। हाई स्कूल तक का डिप्लोमा वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो मेरे ख्याल से टेंथ पास ट्वेल्थ पास लोग जो हैं वो यहाँ पर ट्वेल्थ पास बेसिकली हों तो ज़्यादा अच्छा है, वो अप्लाई करें तो उनके चांसेस हैं। अठारह साल से ऊपर का कोई भी व्यक्ति कर सकता है। हिंदी आनी चाहिए, सिंपल सी भाषा में आपको बात करना आना चाहिए, कम्युनिकेशन अच्छी हो, तो काफ़ी लोगों के लिए ये जॉब सूटेबल भी है, क्योंकि ये कम एज और कम क्वालिफिकेशन में ये चाहिए, तो ये भी आप कर सकते हो। Hundred percent work from home है, Part-time आप इसको कर सकते हो। तो इस जॉब के लिए भी काफ़ी लोग जा सकते हैं। तो ये तो थी work from home jobs. अब अगर मैं आपको ये बताऊं कि इनकी बहुत सारी जॉब्स आई हुई हैं, देखें बिजनेस डेवलपमेंट में, कंटेंट लर्निंग में, और ना जाने कितनी सारी ऐसी जॉब्स हैं जो आपको यहाँ पर देखने मिलेंगी। तो आप लोग इन सारी जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेट मी शो यू ताकि आप लोगों को ये समझ में आ जाए, और मैं आपको बता भी देता हूँ यहाँ पर किस तरह से जॉब्स हैं ये। तो अगर हम सबसे पहले ये बात करें कि आप अगर ऑफलाइन करना चाहते हो, ऑनलाइन करना चाहते हो, जैसा भी आपको लगे, यहाँ देख सकते हैं बहुत सारी जॉब्स आई हैं, और सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट के लिए तो बहुत सारी जॉब हैं, और कंटेंट में हो या लर्निंग में हो, तो आपको सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा। देख सकते हो अपने सब्जेक्ट में जाकर अपनी जॉब आप देख सकते हो। अगर आप फुल टाइम करना चाहते हो, रिमोट जॉब करना चाहते हो, अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए ये जॉब अवेलेबल है। तो SME की जो जॉब है वो बहुत सारी अवेलेबल हैं, एंड यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारा मौका मिलेगा। सेल्स में भी है, काफ़ी सारी जॉब्स हैं। सो मैं आप लोगों को इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे कि आप ये सारी जॉब एक ही बार में चेकआउट कर लो। जो मैंने बताई है वो भी आपको मिल जाएंगी यहीं पर, तो आप लोग उनको भी चेक कर लेना और अप्लाई कर देना। सो दैट्स इट एवरीवन। आप लोग लाइक शेयर करके इस वीडियो को औरों तक पहुंचाइए ताकि वो लोग भी इसका फायदा ले सके। एंड चैनल को SUBSCRIBE करके बेल बटन जरूर प्रेस कीजिए, जिससे कि आगे जॉब्स के अपडेट्स आपको मिलते रहें। I will see you in the next video. Take care everyone, thank you very much.